खरगोन की कर्फ्यू के 7वें दिन 2 घंटे की ढील दी गई है। सुबह 10 बजे से 12 बजे तक की कर्फ्यू में छूट दी गई और महिलाओं और पुरुषों को घरों से बाहर निकलने की अनुमति थी। कर्फ्यू में रियायत के दौरान दुकानें भी खुली, फल, दूध, सब्जी, किराना और इलेक्ट्रॉनिक रिपेयरिंग की दुकानें खोली गई। अब धीरे धीरे हालात सामान्य हो रहे हैं। हनुमान जयंती पर पुलिस और प्रशासन भी पूरी तरह से मुस्तैद है। ग्राउंड जीरो पर हालात धीरे धीरे सामान्य होते हुए 7वें दिन 2 घंटे की छूट कर्फ्यू में सुबह 10 बजे से दोपहर 12 बजे तक की कर्फ्यू में छूट दी गई थी। तो कर्फ्यू में रियायत के दौरान दुकान खुली, फल, दूध, सब्जी, किराना और इलेक्ट्रॉनिक रिपेयरिंग की दुकानें खोली गई और धीरे धीरे शांति स्थापित की जा रही है इस शहर में। 7वें दिन 2 घंटे की ढील, महिलाओं और पुरुषों दोनों को ही बाहर निकलने की अनुमति थी। तो धीरे धीरे हालात अब सामान्य होते जा रहे हैं। पटरी पर लौट रही है खरगोन की गाड़ी। सुबह 10 बजे से 12 बजे तक कर्फ्यू में छूट दी गई थी, जिसमें निकलकर आमजनों ने अपने ज़रूरत के सामान खरीदे और वापस अपने घर को लौट गए। 12:30 बजे का समय हो चुका है। कर्फ्यू खत्म हो, कर्फ्यू एक बार फिर से प्रभावी पूरे इलाके में और पुलिस प्रशासन पूरी तरह से मुस्तैद। चलिए इस पर अधिक जानकारी हम लेंगे। हमारे साथ हमारे संवाददाता पीयूष पारे खरगोन से लाइव बने हुए हैं। पीयूष, क्या कुछ जानकारी, जमीनी स्तर पर कैसे हालात हैं और हनुमान जयंती भी है आज, तो कुछ खास कार्यक्रम क्या खरगोन में हो रहे हैं आज?
देखिए बिल्कुल अवंतिका, अगर बात करें तो हनुमान जयंती पर आज खरगोन में पूरी तरीके से अलर्ट जारी कर दिया गया था। चूंकि जिस तरीके से रामनवमी पर जो यहाँ पर उपद्रव मचा था उसके बाद लगातार यहाँ पर जो है वो पुलिस और प्रशासन मुस्तैद है, कर्फ्यू पूरी तरीके से यहाँ पर लगाया हुआ है। हालांकि पिछले दो से तीन दिनों की हम लोग बात करें तो कर्फ्यू में छूट भी दी जा रही है और आज भी यहाँ पर सुबह दस से लेकर बारह बजे तक छूट दी गई और उसके बाद में बारह बजे ठीक यहाँ पर कर्फ्यू को फिर से प्रभावी रूप से लागू कर दिया। इस वक्त हम संजय नगर पर मौजूद हैं, आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं किस तरीके से यहाँ पर जो संजय नगर की गलियां हैं वहाँ पर सन्नाटा पसरा हुआ है। चूँकि यहाँ पर पूरी तरीके से कर्फ्यू लगा हुआ है, लिहाजा यहाँ पर कहा जा सकता है कि जिस तरीके से इंतजामात पुलिस ने पूरी जो है वो प्रभावी रूप से यहाँ पर मुस्तैदी के साथ में किए हैं उसका असर भी दिखाई दे रहा है और किसी भी तरह की कोई घटना कर्फ्यू में छूट के दौरान नहीं दिखाई दी है। लगातार पुलिस के आप देखिए जवानों की बात करें तो वो यहाँ पर डटे हुए हैं, जुटे हुए हैं और कोशिश यही की जा रही है कि जल्द से जल्द जो हालात हैं वो यहाँ पर पूरी तरीके से सामान्य हो। फिलहाल अगर बात की जाए तो यहाँ पर पूरी तरीके से जो है वो प्रशासन भी अलर्ट पर है, पुलिस भी यहाँ पर पूरी तरीके से तैनात नज़र आ रही है। लगातार यहाँ पर जिस तरीके से हम लोग देख रहे हैं कि पिछले सात दिनों से जो हालात बने थे उसके बाद में कोशिश की गई थी कि जल्द से जल्द हालात सामान्य हो और उसी के बाद में अब कर्फ्यू में यहाँ पर छूट दी गई है। हालांकि शाम के वक्त छूट मिलेगी या नहीं ये प्रशासन अभी फिलहाल तय करेगा, चूँकि आज हनुमान जयंती का त्यौहार है, मौका है, ऐसे में जिस तरीके से यहाँ पर निर्देश जारी किए थे किए थे उसी के साथ में यहाँ पर छूट दी गई है। जी अवंतिका।
चलिए, शुक्रिया पीयूष इस पूरी जानकारी के लिए। तो कर्फ्यू में 7वें दिन 2 घंटे की ढील दी गई, लेकिन हनुमान जयंती की रौनक यहाँ फीकी नजर आ रही है। पुलिस प्रशासन पूरी तरह से मुस्तैद।